नमस्कार प्रिय मित्रों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Astro Tej पर। हम अपनी श्रृंखला में दोष की चर्चा कर रहे हैं और कुछ ऐसे विनाशकारी दोष की हम चर्चा कर चुके हैं जिनका कुंडली होने पर हमारे जीवन पर बुरा प्रभाव पड़ता है। आज की इस चर्चा में हम विष दोष की बात करेंगे और समझेंगे कि किन दो ग्रहों की युति से यह दोष कुंडली में बनता है और इस दोष के होने पर हमारे जीवन पर क्या प्रभाव पड़ेगा, इसकी हम चर्चा करेंगे और उन प्रभावों को कम करने के लिए कैसे हम उन प्रभावों को कम कर सकते हैं और किन ज्योतिषीय उपायों का सहारा लेकर हम इस दोष को कम कर सकते हैं। जब भी कोई दोष के बारे में हम बात करते हैं तो उसके कोई ना कोई लक्षण हमारे जीवन पर जरूर होंगे अगर यह दोष आपकी कुंडली में होगा। तो जैसा कि हम नाम से ही समझ सकते हैं विष दोष, तो विष दोष के होने पर कुंडली पर क्या प्रभाव होता है इसको हम समझते हैं और किन दो ग्रहों की युति से यह बनता है। तो सबसे पहला जो इसमें जो प्लैनेट है वह है शनि और दूसरा चंद्रमा। इन दो ग्रहों की युति से यह दोष बनता है, इसका निर्माण होता है। और अगर यह 12 डिग्री से कम डिफरेंस है इन दोनों ग्रहों का एक ही किसी भी एक घर में, यह कुंडली हम मान लेंगे एग्जाम्पल कुंडली, अगर शनि और चंद्र किसी भी एक घर में युति करते हैं या दृष्टि संबंध करते हैं और युति में उनका 12 डिग्री से कम डिफरेंस है तो इस दोष का निर्माण होता है। अब इस दोष के निर्माण होने से हमें क्या इसके लक्षण हैं, कैसे हमारे जीवन में यह हमें परेशान करेगा, इसकी भी हम चर्चा करेंगे। शनि और चंद्र के मिलने से यह चंद्रमा हमारे जीवन में, सबसे पहले हम समझेंगे कि चंद्रमा का हमारे जीवन में कारतत्व क्या है। तो मन को स्थिर रखने का कार्य चंद्रमा के पास है, माता का सुख चंद्रमा के पास है और पेशेंस जो हमारे जीवन में हम कहते हैं वह चंद्रमा के पास है। मन और मस्तिष्क, मन सो जातक, तो मन का जो कंट्रोल है वह चंद्रमा से ही देखा जाता है। और अगर हम मन से खुश नहीं हैं तो हम किसी भी सुख का अनुभव नहीं कर सकते। तो चंद्रबली होना जरूरी है ताकि हमारा मन पे कंट्रोल हो, हमारा अपने डिसीजंस पे कंट्रोल हो। शनि और जब चंद्रमा की युति होती है तो विष दोष बन जाता है, क्योंकि शनि को जहर माना गया है यहाँ और चंद्रमा को पानी, यह क्योंकि यह पानी का को यहाँ पर रिप्रेजेंट करता है चंद्रमा। तो विष दोष बनने की वजह से हमारे जीवन पर प्रभाव क्या होगा कि आपका जो एंजाइटी लेवल है वह बढ़ जाएगा। अगर आपके जीवन में आपको एंजाइटी ज़्यादा होती है, आपको एंजाइटी की प्रॉब्लम है और आप पिल्स पर हैं, तो आप देखिए कुंडली निकाल कर जरूर शनि और चंद्रमा की युति होगी। वहीं कहीं डिप्रेशन की अगर आपको प्रॉब्लम है तो शनि और चंद्रमा को आप जरूर देखें। चंद्रमा रक्त को भी रिप्रेजेंट करता है, खून को हमारे रिप्रेजेंट करता है हमारी कुंडली में, और शनि का चंद्रमा के साथ मिलने पर रक्त विकार, तो रक्त विकार क्या हो सकता है, यहाँ पर शुगर या रक्त से संबंधी कोई भी बीमारी हो सकती है, संबंधित बीमारी। यहाँ पर ब्लड इन्फेक्शन हो सकता है। शनि और चंद्रमा के मिलने से कोई ना कोई रक्त विकार जरूर आपको होगा अगर डिग्री क्लोज है।
उसके अलावा डिप्रेशन, एंजाइटी और सुसाइडल टेंडेंसीज की भी हम बात कह सकते हैं अगर यह बहुत ही क्लोज डिग्रीज में है और आपका लग्नेश वीक हो तो। अगर सुसाइडल टेंडेंसीज भी ऐसे लोगों में बहुत देखी गई है जो शनि और चंद्रमा जिनकी युति किसी भी एक भाव में बनती हो। और कुछ ऐसी कुंडलियाँ, एग्जाम्पल कुंडलियाँ हमने निकाल कर देखी जिनको मस्तिष्क से संबंधित विकार थे, मतलब मस्तिष्क रोग थे, उनकी कुंडली में यह एक प्रोमिनेंट योग है जो देखने को मिला। अगर हम ऐसा सौ कुंडलियाँ लेंगे तो सत्तर कुंडली में यह योग आपको देखने को मिलेगा जिनको मस्तिष्क विकार होता है या रक्त संबंधी बीमारियां होती हैं। इस योग के होने से आपको माता का सुख भी नहीं मिल पाएगा, उस सुख का भी कमी आपके जीवन में होगी, क्योंकि चंद्रमा माता को रिप्रेजेंट करता है और शनि के मिलने से माता के सुख में भी आपके कमी जरूर होगी जीवन में, अगर यह योग आपकी कुंडली में है तो। आप इसको देखिए है या नहीं है। जितनी अगर आपको एंजाइटी रहती है, आप डिप्रेशन के रोगी हैं, आपको आ, आप पिल्स पर हैं, आपको ब्लड रिलेटेड डिसीजेज हैं, आप देखिए निकाल कर अपनी कुंडली, यह प्रोमिनेंट कॉम्बिनेशन होगा। और जो सुसाइडल टेंडेंसीज की मैं बात करूं, जो फांसी या अपने को इंजेक्ट करना, ओवरडोज लेना, तो यह भी कहीं ना कहीं इसी दोष के अंदर आता है। और यह कब ज़्यादा बुरा फल देता है इसको भी आप समझ लीजिए। अगर शनि चंद्र की युति सेकंड भाव में होगी तो यह डेफिनेटली लाइफ threatening होगी। यह अष्टम भाव में होगी तो भी यह लाइफ threatening होगी। अगर यह थर्ड हाउस में भी होती है अष्टम से अष्टम, तो भी यह लाइफ threatening होगी। तो ये तीन भाव ऐसे हैं जहां पर चंद्र और शनि और चंद्र की युति होने पर यह लाइफ threatening हो जाएगा। वहीं ट्वेल्थ हाउस में भी इसके काफ़ी बुरे फल मिलते हैं। और भावों में कुछ कुछ आपको बुरे फल देखने को मिलेंगे तो कुछ अच्छा भी आप देखेंगे, लेकिन दोष तो दोष ही है, उसमें हम अच्छाई कैसे ढूंढ सकते हैं। तो विष दोष को विष योग के नाम से आप देखेंगे ज्योतिष में, पर मैं योग नहीं बोलूँगा, ये दोष है, क्योंकि योग तो एक अलग बात है, योग होना अलग चीज़ है, दोष होना अलग। तो यह एक दोष ही है, अगर यह आपकी कुंडली में होगा तो यह तो स्वाभाविक है कि आपका मन चंचल होगा, आपको किसी भी काम में मन नहीं लगेगा। और अगर यही शनि चंद्र का दोष आपके पंचम भाव में बन जाता है और आप विद्यार्थी हैं, आप स्टूडेंट हैं, तो पढ़ाई में आपको बहुत दिक्कतें आएंगी, बहुत जल्दी आप आपका पढ़ाई में मन नहीं लगेगा और आपका माइंड शार्प होने के बाद भी आपको कहीं ना कहीं पढ़ाई में मन नहीं लगेगा और आपका मन अव्यवस्थित रहेगा। तो इसकी युति किसी भी भाव में मैं अच्छी नहीं मानता, पर विशेष रूप से मैंने ये घर इसलिए बताए हैं क्योंकि यहाँ होने पर यह दोष महाविनाशकारी बन जाता है। अब हमें यह समझना है कि अगर यह दोष है और आपने अपनी कुंडली में देख लिया कि हाँ मेरी कुंडली में यह दोष है, तो आपको ऐसा क्या करना है कि यह दोष आपको प्रभावित ना करे, या प्रभावित तो करेगा ही, क्योंकि यह दोष आया तो आपके अपने पूर्व जन्म के कर्मों से आया है, कहीं ना कहीं यहाँ मातृकुल में या मदर को आपने परेशान किया होगा या किसी ना किसी रूप में आप ना यह दोष तभी आया होगा जब आपने इस तरह के कुछ कर्म किए होंगे जहां पर चंद्रमा पीड़ित आपका हो गया। अब इसको सही करने के लिए, इसका प्रभाव हमारे जीवन पर कम पड़े, इसके लिए हम क्या कर सकते हैं ऐसा? देखिए, शनि और चंद्र की युति है तो फर्स्ट थिंग हमें देखना है कि शनि के मिलने से यह चंद्र दूषित हो रहा है, तो चंद्र को बलि करेंगे और शनि को हम यहाँ पर कमज़ोर करने की कोशिश करेंगे ताकि शनि का प्रभाव हमारे जीवन में कम हो। तो शनि के लिए हम कहेंगे, शनि के दान हम यहाँ स्टार्ट कर देंगे। दान में आप लोहे का दान कर सकते हैं, काली उड़द, जो भी शनि के ब्लैक आर्टिकल्स हैं आप कढ़ाई का दान कर सकते हैं। शनिवार को दान करें, पीपल के नीचे आप दिया जलाने का काम कर सकते हैं, शनि मंदिर में अभिषेक आप कर सकते हैं शनि जी का। और उसके साथ में चंद्रमा का आप स्टोन पहन सकते हैं, आप यहाँ पर पर्ल धारण कर सकते हैं अगर आपके कुंडली में वह सूट करता है तो। उसके अलावा सफ़ेद वस्त्र पहने, सफ़ेद चीज़ों का ज़्यादा प्रयोग अपने जीवन में करें। उसके अलावा चंद्रमा का मंत्र आप रोज़ पांच माला जरूर करें। इससे जब आपका चंद्र बली होगा और शनि कमज़ोर होगा, शनि के दान स्टार्ट करेंगे तो आपका चंद्रमा को बल मिलने से आपके मन को बल मिलेगा और जो कंफ्यूजन स्टेट है या जो आपको ब्लड रिलेटेड डिसीज़ है उसमें हॉल्ट आएगा। मेरे कहने का मतलब यह है कि कहीं ना कहीं उसमें रोकथाम जरूर होगी। अगर हम दोष समझ जाते हैं तो उसके निवारण अवश्य ही हमें मिल जाते हैं और ज्योतिष में सभी दोषों के कुछ ना कुछ उपाय जरूर बताए गए हैं और नियमित रूप से करने पर यह उपाय हमें लाभ भी मिलता है। ऐसा मैंने कम से कम हजारों कुंडलियां देखी हैं और जब आप इन उपाय को फॉलो करते हैं तो ज़रूर उसका प्रभाव आपके ऊपर पड़ता है। साथ में हमें दान जरूर साथ में करना है, क्योंकि दान करने से ही हम अपने कर्मों में चेंजेस करने से ही इन दोषों का निवारण कर सकते हैं। यहाँ आपको अपनी माता से, माता की रिस्पेक्ट करनी है, माता को कोशिश करनी है कि आप उनको समय समय पर हेल्प करते रहें, माता से संबंध ना खराब करें, क्योंकि इस दोष को होने से माता से भी संबंध आपके खराब जरूर हो जाएंगे। और कहीं ना कहीं चंद्रमा फोर्थ हाउस का लॉर्ड भी है तो आपका जो सुख भाव है वह भी कमज़ोर हो जाएगा। तो जीवन में सब कुछ होने के बाद भी आप सुख की अनुभूति नहीं करेंगे क्योंकि आपके पेशेंस नहीं है, क्योंकि चंद्रमा सेटिस्फैक्शन का कारक भी है। तो आपके पास कुछ भी है होने के पश्चात, आप सब कुछ आपके होने के पश्चात भी अगर आपको सेटिस्फैक्शन नहीं है तो आप देखिए आपका चंद्रमा अवश्य ही पीड़ित होगा। शनि से नहीं होगा तो राहु से होगा, कहीं ना कहीं चंद्रमा जरूर पीड़ित होगा। पर यह दोष राहु से भी ज़्यादा विनाशकारी मैं मानता हूं। आज की इस वीडियो में आप यह समझ गए होंगे कि शनि और चंद्रमा के मिलने से इस दोष का निर्माण होता है, इसके हमारे जीवन पर क्या प्रभाव हैं वह भी आप समझ गए होंगे और इसके निवारण क्या हो सकते हैं वह भी हमने इस वीडियो में चर्चा की। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो उसे ज़रूर आप चैनल को मेरे सब्सक्राइब करें, शेयर करें। शेयर करने से और भी जातक इस विषय के बारे में जान पाएंगे और इसका लाभ उठा सकेंगे। आज के लिए इतना ही, नमस्कार।